दोस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग समझने की कोशिश करेंगे ये figurative language क्या होती है बहुत ही interesting वीडियो होने वाली है मैं एक नए तरीके से समझाऊंगा चलिए शुरू करता है मिलता हूँ इस वीडियो के end figurative language आज की इस वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे ये क्या होता है ये एक ऐसे टाइप की लेंगवेज होती है जो बोलती तो कुछ और है और उसका मतलब कुछ और निकलता है example देखर समझाता हूँ मेरा एक दोस्त है गरीश वो गोड़े की तरह दोड़ता है अब मेरा ये मतलब नहीं है कि गरीश के गोड़े के पैर लग गए है और वो तबड़िक तबड़िक करके दोड़ रहा है नहीं मेरे कहने का मतलब ये है कि वो बहुत पास्ट दोड़ता है जैसे घोडा बहुत पास दौरता है पैसे गिणी भी पास दौरता है अब मैंने एक अलग तरीके से इस बात को बूला मैंने बुला गिणी घोडय की तरह दौरता है तो कितना अच्छा लग रहा सुनने में गिणी घोडय की तरह दौरता है तो figurative language वो होती है जो बोलती तो कुछ और है और उसका मतलब कुछ और निकलता है अब इस टाइब की language में बहुत सारे variety होती है जैसे simile simile का मतलब होता है comparison between two things using like और as like और as word use करके दो चीजों का comparison करना simile कहलाता है जैसे मेरा जो दोस्त है गिरीश उसमें एक और quality है वो भेडिये की तरह खाता है गिरीश भेडिये की तरह खाता है गिरीश eats like a wolf मैंने यहाँ पर गिरीश और भेडिये का comparison किया like word का use करके यूँकि मैंने सच में देखा है कि वो भेडिये की तरह खाता है लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि गिरीश सच में भीडिया बन गया वो अभी भी इंसान ही है, लेकिन हरकते भीडियो वाली है सो ये सिमिली है जहां भी like और as word का यूज करके दो चीजों में comparison किया जाए सिमिली होता है दूसरी variety है metaphor ये बहुत खतरनाक चीज है इसमें भी हम comparison ही करते हैं लेकिन बिना like और as words का यूज की है पर एक्जमपल अगर मैं ऐसा न बोलकर कि गिरीश भीडिये की तरह खाता है ऐसा बोलता कि गिरीश भीडिये ही है गिरीश इस बोल्फ तो ये एक metaphor होता है वैसे मेरी कहने से गिरीश भीडिया नहीं हो जाएगा इंसान बना कर भीजा गया है इस प्रत्वी पर तो इंसान बन कर रहेगा ये अलग बात है कि हरकत है उसकी वीडियो वाली है तो simili की ही तरह metaphor में भी दो चीजों का comparison होता है without using like और else next figure of speech है personification personification का मतलब होता है non living objects को insani qualities देना जैसे मेरे सामने वाली खिड़की में एक चांद का टुकड़ा रहता है तो चांद का टुकड़ा कैसे सामने वाली खिड़की में रेंट पर रहने आएगा यहाँ पर हमने चांद को human quality दी कि चांद नीचे आया और आकर हमारे सामने वाली खिड़की में रहने लगा तो यह होता है personification non living object को human quality देना अब दोस्तों last लेकिन सबसे खतरनाख figure of speech है hyperbully hyperbully का मतलब होता है overstatement किसी चीज को बढ़ा चड़ा कर बताना जिसे आपने सुना होगा गर्मियों में अक्सर लोग बोलते हैं आग बरस रही है आग या फिर कोई ऐसा बुले कि मैं इतना भुकाओं की हाथी मार के खा जाओ तो यह है overstatement इसको कहते है hyperbully तो इसी को हम figure of speech या फिगरिटिव language कहते हैं जिसका मतलब कुछ और होता है और वो बोलती कुछ और है language